अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम आपसे शेयर करने वाले हैं mumbai stylee bhel puri की रेसिपी। तो ये वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ। हमें जो है bhel puri बनाने के लिए कुछ चीज़ें लगेंगी, तो बस हम आपको वही बता देते हैं। यहाँ पे जो है हमने चॉप अनियंस लिए हैं, चॉप टमाटर लिए हैं। आपको ये सारी चीज़ों को एकदम फाइनली चॉप करना है। यहाँ पे हमने बॉयल पटेटोज़ लिए हैं जिसको हमने रफली चॉप कर लिए हैं। अगर आप मैश पसंद करते हैं तो आप उसे मैश कर लीजिएगा। यहाँ पे जो है हमने सेव लिए हैं, जो बारीक वाले सेव आते हैं वो है। यहाँ पे जो है हमने तेज़ वाले सेंग लिए हैं यानी कि पीनट्स। यहाँ पे जो है हमने स्पाइसी वाली जो चने की दाल आती है वो लिए है। ये दोनों चीज़ें आपको स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे की रेसिपी की तरफ। यहाँ पे जो है हमने कुरमुरे लिए हैं जिसमें हम डालेंगे जो सूखी वाली पपड़ी आती है, हमने उसे ही क्रश करके डाले हैं। तो बस यहाँ पे हमने सूखी वाली पपड़ी डाले हैं। अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप जो है इसे स्किप कर सकते हैं, लेकिन इससे जो है भेल में बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है और इसका नाम ही है bhel puri, और उसमें पूरी ही ना हो तो भेल फिर कैसे अच्छा लगेगा। तो बस यहाँ पे जो है हमने सूखी वाली पूरी डाले हैं। यहाँ पे अब हम डाल देंगे जो बारीक वाला सेव आता है वो डाल देंगे। भेल जो है आप आपकी पसंद से बना सकते हैं कि आप उसमें कौन-कौन सी चीज़ें प्रेफर करते हैं और कौन-कौन सी नहीं करते हैं। आपको अगर इसमें से कोई भी चीज़ नहीं पसंद तो आप जो है उसे टोटली स्किप कर सकते हैं। बस हमने सेव डाल दिए हैं। अब हम इसके बाद डाल देंगे चॉप अनियंस। अगर आप अनियंस वगैरह नहीं खाते हैं तो आप जो है अनियंस को स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे जो है हम डाल देंगे चॉप किए हुए टमाटर। हमारी जो स्पाइसी वाली चने की दाल थी हम इसमें वो डाल देंगे और इसके बाद जो है हमारे जो, अ, स्पाइसी वाले पीनट्स थे हम इसमें वो डाल देंगे। अगर आप स्पाइसी वाले पीनट्स डालना पसंद नहीं करते हैं तो आप जो है नॉर्मल पीनट्स भी डाल सकते हैं, भुने हुए भी डाल सकते हैं। और अगर आपके पास भुने हुए नहीं है तो जो नॉर्मल वाले पीनट्स आते हैं आप उसे तवे पे अच्छे से भून लीजिए और आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे जो है हमने स्पाइसी वाले पीनट्स यूज़ करे हैं। आप नॉर्मल वाले यूज़ करना चाहते हैं तो आप यूज़ कर सकते हैं। बस यहाँ पे जो है अब हम डाल देंगे बॉइल्ड पटेटोज़ जो हमने रफली कट करके रखे थे। अगेन अगर आपको मैश किए हुए पसंद है तो आप वो डाल सकते हैं। बस यहाँ पे हमने थोड़े से चने डाले हैं, आपको नहीं पसंद तो आप जो है उसे स्किप कर सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे आधे नींबू का रस। नींबू से बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है, नींबू को स्किप नहीं करिएगा। बस नींबू डालने के बाद जो है इसे थोड़ा स्पाइसी बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे ग्रीन चिली पेस्ट। अगर आपको इसे स्पाइसी नहीं करना है, ऐसे ही फीका खाना है तो आप जो है ग्रीन चिली का पेस्ट स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे हम डालेंगे वन टेबलस्पून सॉल्ट और थोड़ा सा चाट मसाला। सॉल्ट और चाट मसाले की क्वांटिटी आप देख के यूज़ करिएगा, नहीं तो जो आपका भेल है वो खारा हो सकता है। और इसमें जो है हमने नींबू भी डाले हैं। तो बस यहाँ पे जो है हमारी bhel puri बन के रेडी हो जाती है। हम इस सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे, स्टर कर लेंगे। अगर आपको ऐसा लगता है कि नींबू और डालना चाहिए तो आप जो है और आधे नींबू का रस डाल सकते हैं।
बस यहाँ पे जो है हमारी bhel puri बन के बहुत ही अच्छे से रेडी हो चुकी है। बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी, यमी बनी थी। अच्छा, जो मुंबई में ग्रीन कलर की सूखी वाली चटनी भी अवेलेबल होती है, जो भेल वाले अपने भेल में डालते हैं, उसका हमने यूज़ नहीं करे हैं। उसके बदले हमने ग्रीन चिली पेस्ट यूज़ करे हैं। लेकिन कभी आपको ग्रीन चटनी पाउडर की कभी रेसिपी चाहिए तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। जो सूखी वाली ग्रीन चटनी आती है ना, हम उसकी बात कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह एक दिन आपके साथ उसकी भी रेसिपी ज़रूर शेयर करेंगे। बस यहाँ पे जो है हम इसे सर्व कर लेंगे पूरी के साथ, पपड़ी के साथ, और इसे हम नींबू के साथ सर्व करेंगे। तो बस यहाँ पे जो है हमारी bhel puri बन के रेडी हो जाती है। तो बस यही थी आज की एक छोटी सी रेसिपी, छोटी सी वीडियो। अगर आपको हमारी रेसिपी और वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सपोर्ट करें, शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और एक बार जो है bhel puri बनाकर ज़रूर ट्राई करें। हमें कमेंट सेक्शन में भी बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी थी। दुआओं में याद रखिएगा। Hope you like the video. जज़ाकल्लाह। अगर आपको सेव पूरी वगैरह की भी रेसिपी चाहिए तो हमारे चैनल पे अपलोडेड है, हम यहाँ पे ऊपर आपको लिंक दे देंगे, तो आप जो है उसे भी चेक कर सकते हैं। Hope you like the video. दुआओं में याद रखिएगा। जज़ाकल्लाह।